गोरकपूर में शनिवार को 24 घंडे के अंदर मातर एक नया कोरोना संक्रमित मरीज मिला है इसके बाद से जिले में कोरोना संक्रमितों का आकड़ा 21,442 पहुच गया है इनमें 21,022 लोग ठीक हो चुके हैं जबकि मौत की संख्या 363 हो गई है वहीं जिले में एक्टिब केस की संक्या 57 रह गई है इसकी पुष्टी CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने की है कोरोना की रफ्तार कम होने से स्वास्विभाग और जिला प्रशासन ने रहात की सांस ली है इस संबन्द में CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि शनिवार को मिली कोरोना रिपोर्ट में जिले के ग्रामीर छेतर के बास गाउं में एक मरीज मिला है इस संबंध में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशे साउधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगच की दूरी, मास्क है जरूरी, समाजिक दूरी का करे पालन, अपने और अपने परिवार को बनाए स्वस्थ और सुरक्षित सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि इस बीमारी से बशने के लिए विशे सतर्कता बरतनी होगी क्योंकि इसका वाइरस ठंड में जादा असर करता है, इस ते लोगों को भीड़ भार से बसते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक कोरोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हत्यार है